नमस्ते सभीकों, हिंदी में हम लोग सत्र शुरू करते हैं, मुझे अमीद है कल तक ठीक हो जाना चाहिए कल दीदी ने बात रखी थी, उसके संदर में अगर आपका दिन भर के observation से कोई प्रश्न मना हो, कोई बात आप शेयर करना चाहें, तो अभी आप रख सकते हैं हम लोग अभी अभ्यास एक कर रहे हैं, अभ्यास एक में मैं द्वारा मैं को देखना, यानि स्वयम द्वारा स्वयम को देखना, यानि चैतन्य द्वारा चैतन्य को देखना, इसका अभ्यास कर रहे हैं, बहुत ही मतपूर्ण काम है, जैसा कि पहले भी बात हुई है, तो मैं अपने आपको देखने का प्रियास कर रहा हूं और इसके शुरुआत कल्पना शीलता को देखने से हैं अपनी कल्पना शीलता को देखने जाते हैं तो देखता है कि मेरी कल्पना शीलता में इच्छा है, विचार है, आशा है यानि भाव है प्रतिक्रिया किये, बिना मुल्यांकन किये, बिना बदले, बिना रोके, बस जैसा है, वैसा देखने का प्रयास किया, और यह स्टेप वन है, इसको अपने को बनाये रखना है, क्योंकि यह बहुत मतपून स्टेप है, यह अभ्यास एक हो सकता है, अगले कुछ दिरों में अगर हमारा बना रहा है, तो आप आएंगे कि यह बाकी स्टेप से हमारी स्वीति में रहते हैं, और हम इसको स्वाइस फुत्विदी से करते जाते हैं, तो यह कैसे हम अपने भाव के प्रती हर्चल सजग रहें, यह अभ्यास हमें करना है, और यह बहुत गहरा अभ्यास है कि मैं कुछ भी कर रहा हूँ, मैं अपने भाव के प्रती हर्चल सजग रहा हूँ, सोते, जाकते, उठते, बैठते, काम करते, बात करते, मुझे अपने भाव का होश रहे, अगर भाव का होश रहेगा, तो उस भाव के इस तरपे हम लोग काम कर पाएंगे, नहीं तो फिर विचारों में बहने लगेंगे. विचारों में इसलिए बह जाते हैं, क्योंकि भाव कर होश नहीं रहता. अगर भाव का होश हो जाए, तो आप आएंगे. स्वाइंसफुर्च बीदी से उसका मुल्यांकन भी होता है, उसको परिमाजन करने का प्रयास भी होता है तो यह step 1 है भाव के प्रतिश्चत जग होना step 2 में अपने भाव को हम देखने का प्रयास कर रहे है कि सहाज रिब से स्विकार है कि नहीं step 3 में देख रहे हैं कि इस भाव के साथ विचार के साथ मेरी स्थिति सुखद है कि नहीं मैं आराम में हूँ या नहीं फिर step 4 पे देख रहे हैं कि ultimately भाव का निर्ण है किसका है मेरा स्वैम का या बाहर के परिस्थिति का या किसी अन्य वेक्ति का इसको अबजर करते लिए दो महतोपुर्ण दिसकार्श निकले थे एक तो ये कि मुझे दिखता है कि यदि मेरा ही भाव ठीक नहीं है और ये मेरा ही निर्ण है तो मुझे अपने उपर काम करना है अब मैं इसी बाहर की चीज़ को जिम्मदार ठारा कर यह नहीं मान सकता कि दुख लिए दुसरा वक्ती जिम्मदार है नहीं परशिती जैसी भी हो अगला वक्ती जैसा भी हो अल्टिमेटली यदि मैं दुखी हो रहा हूं तो मुझे अपने में करना है मेरी जिम्मदारी है दुसरा जिसकार्श ये नकलता है कि कि अब मैं संबंध में शिकायत से मुक्त हो पाता हूं। संबंध में शिकायत से मुक्त हो पाता हूं। तो मेरे अंदर इस बात का शिकायत नहीं है, कि दूसरों ने मेरे साथ पास तो कुछ गलत किया। मुझे दिखता है कि गलत किया होगा, आज भी कोई गलत कर रहा हूँ, आगे भी गलतिया हो सकती है, मैंने भी गलत किया होगा, आज भी मैं गलत कर रहा हूँ, आगे भी गलती कर सकता हूँ, परनतो यदि मैं दुखी हो रहा हूँ, तो ultimately ये मेरी जिम्मेदारी है, तो इसमें कोई शिकायत की बात नहीं है कि एक important conclusion है कि मैं शिकायत मुठ्थ हो पाता हूं कि आप पाएंगे कि बहुत समय तक हमारा विचार है वो शिकायत से ही चलता है तो इससे मैं बाहर निकल पाता हूं क्या लगता है यह जो step 4 हम लोंने किया उससे अपने अंदर जो शिकायत का भाव था उसमें कोई परिवर्तन दिख रहा है किया आप chat box में response कर सकते हैं यह हमारे अंदर once for ever भी परिवर्तन हो सकता है कि हम यह देख पाएं कि मेरे सुब्दुख्रे में स्वयम जिम्मेदार हूं तो मेरे अंदर दूसरे परती शिकायत नहीं रहता बलकि स्वयम दूपर जिम्मेदारी पूरा काम करने का भाव बनता है कि अपने प्रती शिकायत नहीं रहेगा कि क्योंकि अगर मैंने भी कोई गल्ती की है पास्ट में तो समझ के भाव में ही किया होगा इसको अब जैसे से आगे बढ़ेंगे स्टेप्स में यह भी दिखाई देगा क्योंकि उसका दूसरे के वज़ाए अपने को जिम्मेदार पूरी तरह ठहरान लगते हैं और फिर डिप्रेसिक थौट्स आने लगते हैं तो उसकी भी जरूत नहीं है आग भी जरूत बड़या इस्ति फाईव में हम लोगों देख रहे हैं कि जो मेरे अदर भाव बन रहा है जो मैं निर्ने लेरा उसका अधार क्या है समूझ है क्या या मानिता रहे तो यथी मेरे अंदर समझ होती है तो मेरा जोब भाव होता है, वो सुखद होता है, सहज होता है, मैं अपने आप में अराम पाता हूँ, यदि समझ नहीं होती है, कोई मानिता होती है, प्रिस्टिती अनिश्चित रहती है, अगर मानिता समझ से मेल खाती है, तो अराम पाता हूँ, नहीं मेल खाती है, परिशा कि एक संभावना है कि मैं इच्छा-विचार-आशा में अंयॆ कि वे रहता है यहां मानिताओं का प्रभाव हो रहता है संभीत्ना व रहता है कभी मेरी कल्काशृता सहः स्विकृति से भी आती है इससे मेरे अंदर जो विचार होता है वो अनियंत्रित रहता है प्रिय हितलाव की दृष्टी से अनियंत्रित रहता है वैसे जो आशा है वो अनियंत्रित रहती है रूची मुलकास्वादन से अनियंत्रित रहती है रूची मुलकास्वादन मतलब कोई चीज मुझे रूची क लगती हैं, तो उसके आशा रखता हूं कि वो कैसे बनी रहे, ताकि मेरे अंदर सुरु बना रहे, कोई मुझे अनुकूल भाव लगता है, तो भी उसके लिए मेरे आशा बनी रहती है, कि ये भाव मुझे मिलता रहे, वैसे द्रिष्टी में देखे, तो प्रिय की यानि शरीर को अधिक साधित में पोशन से रक्षन दे पाऊं, और लाव के द्रिष्टी, कम से कम श्रम करके, अधिक साधिक सिंधा में जया, ऐसे द्रिष्टी बनी रहती है, और ऐसे द्रिष्टी जब बनी रहती है, तो हम परतंत्र होते हैं, हमारे अंदर जो भाव होते वो मुझे सहाजिम से स्विकार नहीं होते, मेरी स्थी सुखद नहीं होती, और मैं ऐसी स्थी बना रहता हूं। एक बार इस पस्थ हो जाए कि ultimately मेरी आयोग्यता है, यहां डायग्राम में अगर आप देखें तो इस पस्थ से दिखाई देता है, कि मेरी आयोग्यता है, जिससे मेरी अंदर सुखिने अंदरता नहीं हो पारी, तो यह जो ऊपर की क्रियाएं हैं वो जागरत है, उसको जागर रहे हैं, इसको क्रमशा करते हुए, जो इच्छा के अस्तर पर मेरे अंदर भाव बने हुए हैं, उनमें परिमार्जन होता है, तो जो मेरे भाव अभी अनिश्चित बने हुए हैं, उनमें निश्चिता हो पाती है, चिंतन क्रिया जागरत होने के साथ, जो मेरे अंदर चि कभी शंका औग्या आश्वस्ति ऐसा नहीं है कभी आड्मुल्यान औमुल्यान याइसा नहीं मैं ठीची मुल्यांकन कर पाता मंद्क कर देना इंदर एंदर और bishop करद आपने अंदर उन्हाने को बना है कभी आसा सूचना कि समझ जाएगा इसनगा प्रयाश करता हूं जो सोचता हूं कि यह कभी नहीं समझेगा, ड्रॉप करो इसको, ऐसा नहीं, पिर अंदर वातसल्य का भाव बना रहता है, कि अगला विक्ति समझना चाहता है, समझ सकता है, समझने का निश्यत कारिकम है, यह भाव मिरे अंदर बना रहता है, वातसल्य का भाव बना रहता है, इस प्रकार से धीरे मेरेंदर अद्क रगेश भाव तियार होते हैं तो अभी आप आएंगे कि अभी हम जो अभ्यास कर रहे हैं उस अभ्यास हो करते हुए इन भावों को जागरत करने की फिश्ट-भूमी तियार हो रही है हम इन भावों पर इस भाव को जोड कर देखते हैं कि जीने के इस घटना क्रम में कि ये भाव लागू होता है, तो हम लोगों ने बहुत सारे मुद्दों पे बात किया, कि कैसे इन भावों के अधारपर्म को जीने में समधान मिलता है, घर में कोई आयोजन है, कोई सम्बंदी के साथ निर्वाह करना है, अपने जॉब के बारे में कुछ निर्णे लेना है, घर में कुटा पालना है और नहीं पालना है, तो इन में से अरे एक मुद्दे पर हम लोगों ने इन भावों को जोड़ कर देखने का प्रयास किया, तो इन सब को करते वे क्या हुता है, धरे-धरे हमारे विचार से टल होते हैं, और हमारी चित्रन क्रिया विक्सित होती है कि अब हम अपने जीने के पूरे कारेक्रम को असपश्ट्रूप से और देख पाते हैं इसके मूल में जाते हैं तो जो मौलिकता है चित्रन की भाव, सहज स्विक्रित भाव, वो अस्पस्ट होते जाते हैं, तब हम धीरे धीरे चित्रन से चिंतन की और जाने के लिए काम कर रहे हैं, यह जितना चितना हमारे चिंतन में भाव अस्पस्ट होते हैं, उसी के साथ बोध अस्पस्ट होता जाता है, यानि वो 21 क्या है? इस काम को बध होता जाता है. ये पषु क्या है? पग्छी क्या है? मनUS SCHE क्या है? तेर पाओदे क्या है? इनके साद्धा जिते हुए, इनके साद्धि अपने भाव को जाचते हुए, इनकी सुम में व्यास्ता Sapash Usht 당 activity जाती है यह काम हमारे अंदर होता जाता है फिर दिरी दिरी और विक्सित होते हैं और जागरत होते हैं करते करते हैं यह जितनी भी क्रिया हो रही है पूरी प्रकृति में इसके मूल में क्या है अधार में क्या है उसको देखना शुरू करते हैं तो हमें शुन्य क्यों होने का पता चल प्रूप में दिख जाता है यह करने का काम है तो अभी हम लों ने जब देखा कि मेरे निरणय का अधार क्या है सही समझ या कुछ मानिता समझे बगएर तो कई वर पता लगया कि मानिता कोई ना कोई काम कर रही है जब तक यह चिंतन बोद अनभव जागरत नहीं होते हैं मानिता बनी ही रहती है क्योंकि मैं कोई बी सम्वन्द को पहचानूंगा उसके पीछे कोई ना कोई मानना हो अगा जानना नहीं हुआ है तो मानना रह गई रहगा और वही माननेता बन जाती है और हमको ड्राइव करत तो इस बात को अपने आप में स्विकारने के जरूरत है कि जब तक हमारे अंदर ये ब्लॉग बीवन की त्रियाय जागरत नहों जाए मानेता है बनी ही रहती है और हम जीना मानेताओं के अधार पर ही कर रहे होते हैं मानेता थी भी हो सकती है गलब विश्वाथ है यह मानेता ही जब तक मानेता के क्रम में हैं सुख के निरंतरता नहीं है जब तक मानेताओं में जी रहे हैं स्वेम में विश्वास नहीं है संबंदों में विश्वास नहीं है और चलता ही रहता है जी यह वीता जी तो यह यह भाव हमारे अंदर जितने थीक होते जाते जो सहत स्विकर भाव है ऐसे होते जाते तो इसे हमारी समझ में क्या वो होगा जैसे कि हम वो पहला स्लाइड देखते हैं न कि सुख स्वभाव है या प्रभव तो उसमें हम स्वभाव की साइड में इसा लिखते हैं कि स्वयम में सही समझ के आधार पर और दूसरा लिखते हैं स्वयम में सही भाव के आधार पर तो हम ये जो एकसरसेज कर रहे हैं वो भावों को ठीक करने के लिए कर रहे हैं. तो ये जो समझ है उसके वर साथ फिर ये कैसे चुनेक्ट होगा? तो जब सही समझ, सही भाव कहा रहे हैं, चिंतन बौध अनुभाव को मिला के कहा रहे हैं. विए प्रेश्ट करने का प्रेश्ट करने प्रेश्ट कर लें जब भी हो जाएगा तो सही समझ की पूरता हो जाएगी नहीं तो आर्शे प्रूप से इतना बहुत होगा उतने समझ हमारी बनी रहे है जी नरिश्कुमार जी हलो जी हाँ नमस्कार सर सभी को नमस्कार नमस्कार सरी ये भाव और विचार में दोनों में क्या डिफ्रेंस है पहले भाव आया देखिए पहले आनक के बज़ा कहेंगे कि भाव के दर में विचार चलता है जैसे मेरे अंदर ये आपके परती विरोव और वाव इसका घंटे दो घंटे तक बना रहेगा ठीक और उसके साथ गंटे दो घंटे में कैं वीचार चलेओं कि शुक्राइब है विचार कर रहा है है नाज लिएनय तरह के विचार करने भाव पहले सब बना रहता है अश्ञाल कोई नहीं ना कोई भाव तो हमारे अंदर हर्चंद रहता ही है संबंद का भाव होता है संबंद के साथ विचार करते हैं विरुवत का भाव होता है तो विचार करते हैं तो भाव विचार के मूल में रहता है भाव में जल्दी परिवर्तन नहीं होगा विचारों में बहुत तेजी से परिवर्तन होता है लेकर कई सारे विचार करते हैं तब ही आपके सामने को दूसरा विक्ति आ गया उसकी विरौद के सथा अपने प्रतिक्रिया कर दिए फिर बहुत सरा विचार चला विचार आप आएंगे भगदर रहती है एक भाव पनावाई विरौद का यह ना इरिटेशन का, एंग्जाइटी का, कोई ना पर भाव बुना हुआ है, और उसके साथ विचार तल रहे हैं, यह भाव को पकड़ना ज्यादा जिरूरी है, कि भाव पकड़ में आता है, उस भाव के दार पर जो विचार त्यार हो रहे हैं, वो नहीं अन्धित्त होने लगते हैं, हमको दिख जा कि अल्टिमिली देखो, विरोध का भाव बना इसके विचार आ रहे हैं, तो विरोध की भाव पर काम करेंगे सिदे-सिदे, लगातार रखने की कोशिश करते हैं, या देखने की कोशिश करते हैं, तो हमें ऐसे लग रहा है, कि पहले जो थे, जो एकसिप्टेड भाव नहीं थे, वो धीरे-धीरे ना, मतलब उसकी जो फ्रिक्वेंसी है, वो कम हो रही है, जैसे मान लीजे भीया, मैं एक्सांपल ही तो हमें ऐसे पहले था कि कुछ हम ने किया, तो हम एप्रिसेट करें, थोड़ा आपक्षा हम रखते थे, बट उसकी फ्रिक्वेंसी ना, अभी काफी हमें लग रहा है, थोड़ी कम हुई है, तो अलग से तो कुछ काम नहीं हुआ है, तो जो हम ये प्रोसेस्म से जा रहे है जो संबंद के भाव को सिर्फ हम देखने की कोशिश करते हैं, इस वज़े से ये जो था मेरी एक परतंत्रता जो दिखती थी या बनी रहती थी और उसकी वज़े से फिर थोड़ी भाव बिगड़ जाते हैं, वो काफी कम हो रहे है, ऐसे कह सकते हैं यहाँ पे? हाँ, ठीक बात है, ठीक बात है, ठीक बात है, ठीक बात है, तेकिए धीरे थी हम अपने उपर की क्रियाओं में गती करते हैं, तो पहले जो नीचे उथल पुथल था, अनिशित्ता थी, भगदर थी, अंतर विरोध था, वो कम होने लगता है, और सही भाव पे ध्यान जान लगता है, यही मतलब एक सुभाविक गती है, जैसे हम उपर की ओर जाते हैं, और फिर किसी पॉइंट पर जाकर भाव हमको इस पर दिख जाता है, बर जब तक वो दिखना नहीं हुआ है, तब तक कम ज़्यादा कम ज़्यादा नीचे उथल पुथल लगा ही रहता है, यह कि होकर ऐसा कर रहा है, एक कई बार आपको ऐसा एक अंदर से लगेगा भी किसी के साथ ब्योहार करती है, कि अगर हम वहाँ पर मानना को हटा दे, यानि कोई माननेता न रखें वहाँ पर, बस अबजर्ब कर रहे हैं, दुसरे के बहार को, तो आपको कुछ चाहना स्पष्टो लगती है, इस उपर पूर्व करके देखिएगा, बट यह ठीक है, जो आप कह रही है, ठीक है, तो आज पर यहाँ पर रोखते हैं, बहुत कर दो आपको न मक्ते।